नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ASHISH PRATAP, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। और इस सीरीज में मैं शुरू करने जा रहा हूं एक संस्कृत का पेपर जो रायबरेली के प्रतिष्ठित संस्थान दिशा इंस्टीट्यूट द्वारा बनाया गया है। इसमें ये संस्कृत के जो बहुत ही महत्वपूर्ण चालीस, चालीस से इकतालीस प्रश्न हैं उनको शामिल किया गया है। और उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को लाभ मिलेगा और आगे भी जो भी पेपर आएंगे मैं कोशिश करूंगा कि संस्थान द्वारा मिल जाए तो आप लोगों को उपलब्ध करवाया जाए। अभी फ़िलहाल ये 41 क्वेश्चंस हैं तो आप लोग इनको तैयार करिएगा। उसके बाद हम लोग इसमें से अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कुछ भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, क्योंकि संस्कृत का मुझे ज़्यादा नॉलेज है नहीं, क्योंकि ये बनाया गया है किसी अन्य के द्वारा, तो मैं यहाँ पे केवल आपको हल करवा सकता हूँ जो भी आंसर्स दिए हुए हैं। तो अगर कुछ गलत लगे तो बता दीजिएगा, हो सकता है मुझसे आंसर टिक करने में गलती हो गई हो तो उसको मैं बाद में करेक्ट कर लूँगा। पहला क्वेश्चन है, आ, का से माँ तक के व्यंजन को किस नाम से जाना जाता है? तो इनको स्पर्शी व्यंजन के नाम से जाना जाता है। वर्गों के नाम किस वर्ण के आधार पर रखे गए हैं? प्रथम वर्ण के आधार पर रखे गए हैं। वा का उच्चारण स्थान है दंतोष्ठ। नमस्ते में कौन सी संधि है? विसर्ग संधि है। संस्कृत में कारकों की संख्या छह है। संस्कृत में कारकों की संख्या छह है। आलम के योग में किस विभक्ति का प्रयोग हुआ है? चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। नमः के योग में किस विभक्ति का प्रयोग हुआ है? इसमें भी चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। जिस साधन की सहायता से कोई कार्य संपन्न होता है उसे किस नाम से जानते हैं? उसे करण के नाम से जानते हैं। भक्त ध्रुव की माता का नाम क्या था? सुनीति था। महाभारत के युद्ध से विमुख रहे बहराम की पत्नी बलराम, सॉरी ये बलराम लिखा हुआ है, विमुख रहे बलराम की पत्नी का नाम था रेवती। और इसके बाद साहित्य के कुछ प्रश्न हैं। रघुवंशम महाकाव्य के रचनाकार कालिदास हैं। राजतरंगिणी के रचनाकार कल्हण हैं। राजतरंगिणी कश्मीर के इतिहास से संबंधित है, इसको कल्हण ने लिखा था। दैत्यारिह में संधि विच्छेद क्या होगा? दैत्य धन अरिह, ये दैत्यारिह का संधि विच्छेद है। मनोरथ संधि में संधि विच्छेद कीजिए, मनः धन रथ, तो ये मनोरथ का होगा। अद्वैतवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं शंकराचार्य, अद्वैतवाद शंकराचार्य। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, कुपुत्र में कौन सा समास है? तो इसमें कर्मधारय समास है। रघु के पिता का नाम दिलीप था, दिलीप। दो वर्णों के मेल को कहते हैं संधि, दो पदों के मेल को कहते हैं समास। ये छोटे छोटे प्रश्न हैं दोस्तों, हो सकता है इनकी परिभाषा ही सीधे सीधे छोटी छोटी पूछ ली जाए, तो आप याद रखिएगा, दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, दो पदों के मेल को समास कहते हैं। पंचतंत्र किसकी रचना है? विष्णु शर्मा की रचना है। सह साकम साधर्म के योग में विभक्ति हो, होती है तृतीया। सुमित्रा के पुत्र कौन थे? लक्ष्मण, शत्रुघ्न, बी और सी दोनों, ये दोनों ही उनके पुत्र थे। शकुंतला का पालन पोषण हुआ था कण्व के आश्रम में, कण्व के आश्रम में हुआ था। पठ धातु वर्तमान काल लट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन का रूप होगा पठंती, पठति पठता पठंती, शायद यही होता है, मैंने भी पढ़ा था बचपन में। समास की विपरीत क्रिया कहलाती है समास विग्रह। रघुवंशम के राजा दिलीप की पत्नी का क्या नाम था? सुदक्षिणा नाम था इनकी, रघुवंशम के राजा दिलीप की पत्नी का सुदक्षिणा। व्याकरण में व्यंजनों को क्या कहा जाता है? हल कहा जाता है। इसको आप लोग याद रखिएगा कि व्याकरण में व्यंजनों को हल कहा जाता है। छियानबे की संस्कृत संख्या होगी खंडवती, खंडवती, खंडवती। तो ये छियानबे को बोला जाता है। कुछ लोग षण्वती ही भी बोल सकते हैं, खंडवती ही भी बोल सकते हैं, खा और शा दोनों ही इसको बोला जाता है। गो शब्द है पुल्लिंग और स्त्रीलिंग दोनों ही है, ए और बी दोनों। गो शब्द ए और बी दोनों है। फल शब्द है नपुंसक लिंग। दातुम शब्द में प्रत्यय है तुमुन प्रत्यय है दातुम में। कर्ता शब्द में प्रत्यय है त्रच प्रत्यय। कारक शब्द में प्रत्यय है राउल, लौड़, तो इसको आधा अड़ा बोल सकते हैं आप लोग, राउल, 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 आधा अड़ा। कारक शब्द में ये प्रत्यय है, जो संस्कृत पढ़ते होंगे उनको पता होगा। प्रणम्य शब्द में प्रत्यय है ल्यप प्रत्यय है इसमें। रक्षणीय, रक्षणीय शब्द में प्रत्यय अनियर। अच प्लस अंतः शब्दों को जोड़ने पर बनेगा अजंता। अच धन अंतः, अच धन अंतः को जोड़ने से बनेगा अजंता। उन्नति शब्द में उपसर्ग उत उपसर्ग है, उन्नति शब्द में उत उपसर्ग है। सारंगा शिखी किसके पर्याय हैं? मयूर के। सारंगा और शिखी मयूर के पर्यायवाची हैं। शब्द रूप राम के पंचमी एक वचन का रूप होगा रामात। तो ये शब्द रूप वगैरह आप लोगों को याद ही होंगे, उम्मीद करता हूँ मैं। यहाँ से आप लोग इसको ज़रूर याद कर लीजिएगा, हो सकता है इस तरह के क्वेश्चन बने कि दातुम शब्द में प्रत्यय है, तुमुन् प्रत्यय, कर्ता शब्द में प्रत्यय है, त्रच प्रत्यय, कारक शब्द में प्रत्यय, राहुल प्रत्यय, प्रणम्य शब्द में प्रत्यय, लेप प्रत्यय, लक्षणीय शब्द में प्रत्यय, अनियर, अच प्लस अंतः, अच प्लस अंतः को जोड़ने पर अजंता, उन्नति शब्द में उपसर्ग उत, और ये तो खैर अलग चीजें हैं। तो ये अभी फिलहाल पहला पेपर है संस्कृत का, और उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को बहुत फ़ायदा होगा इसके संस्कृत की सीरीज से। तो आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा। अगर कोई किसी भी चीज़ में, कोई भी क्वेश्चन में कुछ गलत लगे तभी कमेंट करिएगा, क्योंकि संस्कृत का नॉलेज मुझे बहुत कम है। तो अगर कुछ गलत लगे तब बताइएगा, मैं करेक्ट करवा दूंगा अगले पार्ट में जब भी अगला वीडियो डालूंगा। तो इस भाग में फ़िलहाल इतने ही, उनतालीस चालीस प्रश्न हैं, आप लोग तैयार करिए। और आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए।